अरे वाह, उस कौवे की बात तो सच निकल गई। यहाँ पर तो सच में ही सोने का तरबूज लग गया। चलो अब मैं जल्दी से इसे मिट्टू तोते को दिखा कर आती हूँ।
मीनू वो तरबूज लेकर मिट्टू तोते के पास गई। रामपुर के एक जंगल में मीनू चिड़िया अपने पति कालू कौवा के साथ रहती थी। कालू कौवा एक किसान था। वो अपने खेत में तरबूज की खेती करता था। एक दिन मीनू चिड़िया अपने पति के लिए भोजन लेकर खेत पर आई।
ओ लाड़ो के बापू, मैं आपके लिए भोजन लेकर आई हूँ, जल्दी से खा लो, नहीं तो भोजन ठंडा हो जाएगा।
अभी आया भाग्यमान, तरबूज की बेल में पानी डाल रहा हूँ, अगर पानी नहीं डाला तो बेल सूख जाएगी।
तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थोड़ी देर बाद कालू कौवा बेल में पानी डालकर आता है और भोजन करने लगता है। तभी वहां एक व्यापारी तरबूज खरीदने आता है। कालू भोजन करके उस व्यापारी को तरबूज देता है।
ये क्या साहब, ये पैसे तो बहुत कम हैं। अरे साहब, इतने पैसों में तो मेरी लागत भी नहीं आएगी।
भाई, मैं तो तुम्हें इतने ही पैसे दूंगा, अगर तुम्हें ज्यादा पैसे चाहिए तो तुम अपने तरबूज दूसरे व्यापारी को बेच दो।
ठीक है साहब, आप मुझे जो दाम देंगे मुझे मंजूर है।
व्यापारी तरबूज लेकर वहां से चला जाता है। कालू कौवा सारे पैसे मीनू चिड़िया को दे देता है।
ये तो बहुत कम पैसे हैं जी, क्या करूं?
मीनू, कुछ समझ में नहीं आता, इतनी मेहनत करके तरबूज उगाता हूँ पर मन मुताबिक दाम ही नहीं मिलता।
मेरी बात मानो, अब से व्यापारी को तरबूज बेचना बंद करो। खुद से अपने तरबूज को बाजार में ले जाकर बेचो, इससे हमें ज्यादा मुनाफा होगा।
अगर मैं तरबूज बेचने बाजार चला जाऊंगा तो खेत की देखभाल कौन करेगा, और अगर अच्छी देखभाल नहीं होगी तो फसल सूख जाएगी।
तुम खेत की चिंता क्यों करते हो जी, मैं और लाड़ो बेटी है ना, हम दोनों मिलकर खेत की देखभाल करेंगे। अब तो अपनी लाड़ो बेटी भी बड़ी हो गई है, हम दोनों मिलकर खेत का काम कर लेंगे। शाम हो गई है, चलो अब घर चलते हैं।
2-3 दिन बाद कालू अपने खेत से सारे तरबूज तोड़ता है और उन्हें बैलगाड़ी पर रखकर बाजार में बेचने जाता है।
तरबूज ले लो तरबूज, ताजा ताजा तरबूज ले लो, लाल लाल तरबूज ले लो।
भैया, एक तरबूज कितने का दे रही हो?
दीदी 10 रुपए का एक तरबूज है।
अरे ये तो तरबूज बहुत सस्ता दे रहा है, बाजार में तो एक तरबूज 20 रुपए का मिल रहा है। ऐसा करती हूँ, इसी से एक तरबूज खरीद ले जाती हूँ। भैया तुम ऐसा करो, मुझे एक तरबूज दे दो और ये लो अपने 10 रुपए। वो ऐसा है ना, अभी मेरे घर पर कोई है नहीं है, इसीलिए अभी मैं एक ही लेकर जा रही हूँ। कल फिर से आना, तब मैं ज्यादा से तरबूज लेकर जाऊंगी।
शाम होते होते कालू के सारे तरबूज बिक जाते हैं। आज उसे तरबूज की अच्छी कीमत मिली थी। वो घर आता है और अपनी बेटी को अपने पास बुलाता है।
लाडो देख, मैं तेरे लिए क्या लेकर आया हूँ। तुझे जलेबियाँ बहुत पसंद है ना, ये ले खा।
लगता है आज अच्छी बिक्री हुई है तरबूज की।
इस तरह समय गुजरने लगता है और कालू की तरबूज की डिमांड बढ़ने लगती है।
माँ पापा से कहो ना, अपनी तरबूज की पैदावार बढ़ाने के लिए बाजार से ऑर्गेनिक खाद लेकर आएं। इससे हमारी फसल ज्यादा होगी और मुनाफा भी ज्यादा होगा।
मीनू चिड़िया ये बात कालू कौवा को बताती है। तब अगले दिन कालू कौवा बाजार से खाद खरीदने जाता है। तभी रास्ते में अचानक से तेज बारिश शुरू हो जाती है और कालू कौवा एक पेड़ की डाल पर बैठ जाता है और कहता है,
अरे बाप रे, इस बारिश को भी क्या अभी होना था। मैं ऐसा करता हूँ, थोड़ी देर यहीं बैठ जाता हूँ, जब बारिश रुक जाएगी तो बाजार से खाद लेने चला जाऊंगा।
कालू कौवा इतना कह ही रहा था कि तभी अचानक से एक पेड़ की डाल टूटकर कालू कौवा के ऊपर गिर जाती है, जिस कारण उसकी मौत हो जाती है। जब इस बात का पता मीनू चिड़िया को चलता है तो वो फूट फूट कर रोने लगती है। इस तरह कुछ दिन गुजर जाते हैं और मीनू चिड़िया के घर का सारा राशन पानी भी खत्म हो जाता है। तब मीनू चिड़िया अपना और अपनी बेटी का पेट भरने के लिए अपने खेत में काम करने लगती है। ऐसे में एक दिन मीनू चिड़िया की बेटी लाडो चिड़िया अपनी माँ को भोजन देने के लिए खेत पर आ रही थी। तभी उसे किसी की चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है।
पानी, पानी, कोई है? मुझे पानी पिला दो, मुझे बहुत तेज प्यास लगी है।
लाड़ो पास वाले खेत में जाती है तो उसे एक घायल पक्षी झाड़ियों में पड़ी हुई मिलती है। ये लीजिए चिड़िया आंटी, पानी पी लीजिए। लाड़ो चिड़िया उस घायल चिड़िया को पानी पिलाती है। बेटा, एक जंगली जानवर ने मुझ पर हमला कर दिया, बड़ी मुश्किल से मैंने अपनी जान बचाई है।
यहाँ से कुछ ही दूरी पर मेरा घर है, तुम मुझे मेरे घर तक पहुँचा दे।
लाड़ो चिड़िया उस घायल पक्षी को उसके घर तक पहुंचा देती है। थोड़ी देर बाद वो चिड़िया लाड़ो को एक पोटली लाकर देती है और उससे कहती है,
बेटा, तूने मेरी जान बचाई है, ये ले, ये तेरा इनाम है, इसमें जादुई तरबूज के बीज हैं, तू इसे ले जाकर अपने खेत में या आंगन में बिखेर देना।
फिर लाड़ो चिड़िया वो जादुई तरबूज के बीज लेकर अपनी माँ के पास आती है और उसकी माँ उससे कहती है,
अरे लाड़ो बेटी, इस पोटली में क्या है और ये पोटली तेरे पास कहाँ से आई? अरे माँ जी, ये जादुई तरबूज के बीज हैं, मैंने एक घायल चिड़िया आंटी की मदद की थी, इसीलिए उन्होंने ये मुझे तरबूज के बीज दिए हैं। चलो अब हम जल्दी से इन्हें अपने खेत में बो देते हैं।
फिर दोनों माँ बेटी मिलकर उन जादुई तरबूजों के बीजों को अपने खेत में बो देती हैं और कुछ ही दिनों में मीनू चिड़िया के खेत में तरबूज की बेल उग आती है और उन पर बड़े बड़े तरबूज लग आते हैं। बेल पर लगे बड़े बड़े तरबूजों को देखकर दोनों माँ बेटी बहुत खुश हो जाती हैं। ऐसे में एक दिन मीनू चिड़िया अपने खेत में तरबूज तोड़ रही थी, तभी वहां एक गरीब कौवा आता है। मुझे बहुत भूख लगी है चिड़िया बहन, कुछ खाने को दे दो। मीनू चिड़िया ने उसे देखा तो तरस खाकर उसे एक तरबूज तोड़कर दे दिया। तरबूज खाने के बाद वो गरीब कौवा बहुत खुश हुआ। अरे वाह, तुम्हारे तरबूज तो बहुत स्वादिष्ट हैं, भगवान करे तुम्हारे खेत में सोने के तरबूज हों। इतना कहकर वो गरीब कौवा वहां से चला जाता है। उसकी बातों पर मीनू चिड़िया को हंसी आ गई।
अरे बुद्धू कहीं के, किसी के खेत में सोने के तरबूज उगे हैं क्या आज तक? अरे इसकी जगह पर अच्छी खेती का आशीर्वाद देता तो बात भी कुछ और थी।
अगले दिन जैसे ही मीनू खेत पर तरबूज तोड़ने पहुंची तो दूर से ही खेत में एक तरबूज सोने की तरह चमकता हुआ दिखाई दिया।
मीनू ने पास जाकर देखा तो आश्चर्य से उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। वो तरबूज सोने की तरह ठोस था और चमक रहा था।
अरे वाह, उस कौवे की बात तो सच निकल गई। यहाँ पर तो सच में ही सोने का तरबूज लग गया। चलो अब मैं जल्दी से इसे मिट्टू तोते को दिखा कर आती हूँ।
मीनू वो तरबूज लेकर मिट्टू तोते के पास गई। तोते भैया, आपको तो सोने की बहुत पहचान है।
और नहीं तो क्या, मैं खाली सोने को सूंघ कर पहचान सकता हूँ।
मीनू ने उसे अपना तरबूज दिखाया।
अच्छा, तो इसे चेक करके बताइए, ये शुद्ध सोने का है या नहीं?
मिट्टू तोते ने अच्छी तरह उस तरबूज को चेक किया।
अरे मीनू, ये तो खरे ठोस सोने से बना तरबूज है, ये तुम्हें कहाँ से मिला?
तुम्हें इससे क्या, तुम ये बताओ कि इस तरबूज की क्या कीमत दोगे?
मैं तुम्हें इसके 50,000 रुपए दे सकता हूँ।
ये सुनकर मीनू चिड़िया की आंखों में चमक आ गई और उसने वो तरबूज मिट्टू तोता को बेच दिया। फिर उसके बाद मिट्टू तोता उसे 50,000 रुपये दे देता है। इस तरह मीनू चिड़िया अपनी बेटी के साथ खुशी खुशी रहने लगती है। सुंदरवन जंगल में टुनटुनी चिड़िया अपने पिता कालू कौवा और अपनी माँ Tuni Chidiya के साथ रहती थी। टुनटुनी चिड़िया का पिता एक ऑटो ड्राइवर था। उस समय टुनटुनी एक कॉलेज में पढ़ती थी। एक दिन वो अपने पिता से कहती है,
पापा, मैं भी आपकी तरह ऑटो चलाना चाहती हूँ, क्या आप मुझे ऑटो चलाना सिखा देंगे?
कालू कौवा अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था। वो उसकी हर इच्छा को पूरा करता था। कालू कौवा अपनी बेटी से कहता है,
बेटा, तेरी इच्छा है तो मैं आज ही तुझे ऑटो चलाना सिखाता हूँ।
कालू कौवा की बात सुनकर टुनटुनी चिड़िया की माँ कहती है,
तुम भी ये कैसी बातें करते हो जी, इसकी उम्र तो देखो शादी के लायक हो गई है।
अब जल्दी से कोई इसके लिए घर और एक चिड़ा ढूंढो और इसकी शादी कर दो।
माँ, अभी मुझे शादी वादी कुछ नहीं करनी, अभी मेरी पढ़ाई अधूरी है, पहले पढ़ाई पूरी हो जाने दो, फिर मेरी शादी आदि के बारे में सोचना। और पापा, आज मैं स्कूल से आने के बाद आपसे ऑटो चलाना सीखूंगी।
अब टुनटुनी अपने पिता से ऑटो चलाना सीखने लगी। कुछ ही दिनों में टुनटुनी पूरी तरह से ऑटो चलाना सीख जाती है। अचानक एक दिन टुनटुनी के पिता की तबीयत बिगड़ जाती है। तब टुनटुनी कहती है,
पापा आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप आराम करिए, मैं आपकी जगह ऑटो चलाऊंगी।
बेटा ये तू क्या कह रही है, कैसे तू इतने बड़े ऑटो को चलाएगी? एक दो दिन की बात है, मैं ठीक हो जाऊंगा तो फिर से ऑटो चलाने लगूंगा।
कई दिन गुजर जाते हैं लेकिन कालू कौवा की तबीयत में कोई सुधार नहीं होता। घर में पैसों की तंगी होने लगी। तब हार मानकर टुनटुनी ऑटो चलाने लगी और वो पक्षियों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने लगी। कुछ दिनों बाद कालू कौवा स्वस्थ हो जाता है और अपनी बेटी को ऑटो चलाते हुए देखकर बहुत खुश होता है। एक दिन टुनटुनी चिड़िया की मुलाकात बंटी कबूतर से होती है। वो उसके बचपन का साथी था। उसे देखते ही टुनटुनी चिड़िया कहती है,
अरे बंटी, बहुत दिनों बाद मुलाकात हुई है, कहाँ थे इतने दिनों से?
तुझे क्या बताऊं टुनटुनी, स्कूल की पढ़ाई खत्म होते ही पिताजी का निधन हो गया। तब से मैं उनकी दुकान संभाल रहा हूं और आगे की पढ़ाई भी पूरी नहीं कर पाया।
इस तरह काफी देर तक बातें करते रहते हैं दोनों।
अच्छा मैं चलती हूँ, काफी देर हो गई, माँ मेरा इंतजार कर रही होंगी।
जब टुनटुनी घर पहुंचती है तो उसकी मां उसका इंतजार कर रही थी।
टुनटुनी, आज तूने इतनी देर कहाँ लगा दी? क्यों आज तुझे आने में देर कैसे हो गई? क्या बताऊं माँ, मुझे मेरे बचपन का दोस्त मिल गया था, उससे बातें करते करते पता ही नहीं चला समय का।
अब बंटी कबूतर रोज टुनटुनी चिड़िया से एक पार्क में मिलने लगता है। कुछ ही दिनों की मुलाकात में उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और एक दिन दोनों शादी के बंधन में बंध जाते हैं। ससुराल में टुनटुनी चिड़िया की सास बबली कबूतरी उससे बहुत प्यार करती थी। टुनटुनी भी इतना अच्छा ससुराल पाकर बहुत खुश थी, लेकिन जल्दी ही उसकी खुशियों को ग्रहण लग जाता है। ऐसे में एक दिन टुनटुनी चिड़िया का पति उससे झगड़ा करने लगता है। वो कोई भी काम नहीं करता था, दिन भर घर में पड़ा रहता था।
एक दिन वो टुनटुनी चिड़िया से शराब पीने के लिए पैसे मांगने लगा। जब टुनटुनी चिड़िया उसे पैसे देने से मना कर देती है तब वो उससे कहता है,
तू मुझे पैसे देने से मना कर रही है, रुक अभी मैं तुझे बताता हूँ।
तब टुनटुनी चिड़िया कहती है,
तुम क्या समझ रहे हो, अगर मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगी तो क्या तुम मुझे मारोगे? जाओ, नहीं दे रही मैं तुम जैसे निकम्मे को पैसे, और मैं तुम्हारी शिकायत पुलिस में जाकर करूंगी।
पुलिस का नाम सुनते ही वो डर जाता है और वहां से चला जाता है। झगड़ा सुनकर टुनटुनी की सास वहां आती है और आते ही टुनटुनी को डांटने लगती है।
क्यों री कर्मजली, तू हर समय क्यों मेरे बेटे से लड़ती झगड़ती रहती है? इसके खाने पीने से तुझे क्या दिक्कत है? कंगाल घर से तो आई है, तुझे क्या पता पैसे वालों के घर कैसे रहन सहन होती है।
आप ये कैसी बातें कर रही हैं माँ जी, अपने ही बेटे को मौत के मुंह में ढकेल रही हैं। मैं तो इसके भले के लिए ही कह रही हूँ।
कलमुही, अब तू मुझसे जुबानी चलाती रहेगी या मेरे लिए कुछ खाने के लिए भी लाएगी? जा जाकर जल्दी से खाना बना कर ला, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है।
ये कहकर टुनटुनी की सास वहां से चली जाती है और टुनटुनी चिड़िया रोती रह जाती है। ऐसे में एक दिन ज्यादा शराब पीने की वजह से बंटी कबूतर की मौत हो जाती है। टुनटुनी चिड़िया के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ता है।
दूर हो जा मेरी नजरों से डायन, पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मेरे बेटे ने तुझे पसंद किया, आते ही मेरे बेटे को खा गई।
माँ जी, इसमें मेरी क्या गलती है? मेरा आपके सिवा इस दुनिया में कौन है? अब मैं कहाँ जाऊंगी?
तू कहीं भी जा, लेकिन मेरी नजरों से दूर हो जा, तेरा मेरा अब कोई रिश्ता नहीं।
रोती बिलखती टुनटुनी चिड़िया वहां से चली जाती है। 2 दिनों तक वो भूखी प्यासी इधर उधर भटकती रहती है। तभी उसे एक रोती हुई सुनहरी चिड़िया दिखाई देती है। तब टुनटुनी चिड़िया उससे कहती है,
क्या हुआ बेटा, तुम क्यों रो रही हो? दीदी, मैं क्या बताऊं, मेरे माता पिता पर एक बाज ने हमला कर दिया और मैं अकेली ही इस जंगल में रह गई।
उस नन्ही सी चिड़िया की बातें सुनकर टुनटुनी चिड़िया एक फैसला करती है।
अब मैं ऑटो चलाकर अपना गुजारा करूंगी और इस अनाथ बच्ची को भी पालूंगी।
ऐसा सोचकर टुनटुनी चिड़िया पहले अपने लिए घोंसला बनाती है और अगले दिन से ऑटो चलाने जाने लगती है। धीरे धीरे उसे ऑटो चलाकर अच्छी आमदनी होने लगती है। फिर टुनटुनी चिड़िया सुनहरी चिड़िया के साथ खुशी खुशी अपनी आगे की जिंदगी बिताने लगती है।
तो दोस्तों ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी किसी को कष्ट नहीं पहुंचाना चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि टुनटुनी चिड़िया के सास बबली कबूतरी ने टुनटुनी चिड़िया को घर से क्यों भगाया था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।